करते हैं आगे बढ़ते हुए ज्योतिष के अनुसार कैसा रहेगा धनु और मकर राशि वालों का हाल, चलिए जान लेते हैं। जी बताइए पंडित जी।
देखिए, धनु राशि यह आकाश मंडल की नौवीं राशि है। 29 अप्रैल 2024 से धनु राशि के जातकों का शुभ समय आरंभ हो जाएगा, इनके अच्छे दिन आ जाएंगे। इस राशि के लिए सुखद परिवर्तन यह 30 वर्ष के बाद ऐसा योग बन रहा है। अब शनि की साढ़े साती से आपको निजात मिल गई है। अब इस राशि के जातकों के अच्छे दिन शुरू हो जाएंगे। जो काम धनु राशि के जातकों के शनि के प्रभाव के कारण रुके हुए थे वह अब बनने शुरू हो जाएंगे। मकर राशि के जातकों के लिए वर्ष अनुकूल रहेगा। यद्यपि आप शनि की साढ़े साती के अशुभ प्रभाव से प्रभावित रहेंगे। प्रथम तिमाही तक आप अपना जीवन सुखमय व्यतीत करेंगे। वर्ष की दूसरी तिमाही में आपको निजी व पेशेवर जीवन में कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इस अवधि में आपको धैर्यपूर्वक कार्य करना चाहिए। जो जातक एकल जीवन यापन कर रहे हैं उन जातकों को फरवरी मार्च के बाद कोई जीवन साथी मिल सकता है।
जी पंडित जी, आगे बढ़ते हुए उपाय की भी बात कर लेते हैं।
देखिए, उपाय के बारे में अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम धनु राशि के बारे में बात करेंगे। साल 2024 में धन की स्थिति को अच्छा करने के लिए सूर्य भगवान को जल देना है। गवर्नमेंट से संबंधित जॉब चाहते हैं, गवर्नमेंट से संबंधित इशू है तो सूर्य भगवान को जल दे या फिर सूर्य का तांबे का सूर्य यंत्र खरीद के अपने पास रख ले। साथ ही साथ बृहस्पति यानी मांगलिक काम भी आपका 29 अप्रैल 2024 के बाद जब बृहस्पति ट्रांजिट होगा उसके बाद आपके योग बनते हैं। तो ऐसे में बृहस्पति का भी आपको उपाय परिवार के अंदर, शादी के अंदर, संतान के लिए, बच्चों के लिए आपको करना है। बृहस्पति का उपाय ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम सा गुरुवे नमः, या फिर आप क्या करें कि पीला कपड़ा आप धारण करके रखें या पीला कपड़ा, रेशमी कपड़ा आप जी साल पर्यंत अपने पास रखेंगे तो लाभ रहेगा, क्योंकि साल 2024 लाभकारी है। इसी प्रकार से मकर राशि के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पर शनि की साढ़े साती आपके ऊपर लग रही है, लेकिन शश योग वर्षेश कुंडली में बन रहा है तो धन बरसाने वाला साल है। बस शनि मेहनत से धन देता है, शनि को प्रसन्न करना है साल 2024 के अंदर, क्योंकि इसका भी टोटल करेंगे तो 8 नंबर का साल है। शनि को मकर राशि को पकड़ना है, यानी ओम शम शनिश्चराय नमः का पाठ आपको साल पर्यंत करना है, शनि चालीसा का पाठ आपको करना है। मजदूरों से उलझना नहीं है, बल्कि मजदूरों, रिक्शे वालों, काम वालों को एक्स्ट्रा मनी आप दीजिएगा। शनि अगर आपका प्रसन्न होगा तो धन की भरमार कर देगा साल 2024 आपके लिए।
तो श्रुति जी, नौ अंक की भी बात कर लेते हैं, बहुत इंतजार करते हैं ये अंक वाले, बताइए जरा कैसा रहेगा इनका साल।
जी। जी बिल्कुल करिश्मा जी, अगर मैं बात करूं नंबर नाइन की तो नंबर नाइन होता है जिन लोगों की डेट ऑफ बर्थ नाइन्थ हो, एटीन्थ हो या ट्वेंटी सेवेंथ हो।
नंबर नौ होता है मंगल का नंबर और 2024 है, एक तो सिक्स का कॉम्बिनेशन होगा जो कहीं ना कहीं इनके लिए बेटर है, बट नंबर शनि का, मंगल और शनि को शत्रु कहते हैं, लेकिन जब इनकी कॉम्बिनेशन बनता है तो वो बहुत बढ़िया रहता है। अचानक धन लाभ, पावर, कहीं ना कहीं डिफेंस से जुड़े काम, वर्दी से जुड़े काम करने के आपको बहुत मौके मिलेंगे। अगर आपसे पॉसिबल है तो कहीं ना कहीं आपके स्टाफ को एक यूनिफॉर्म ज़रूर प्रोवाइड करें या गार्ड्स की सेवा करें, आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। सिक्योरिटी गार्ड्स के लिए आप बहुत अच्छे से रहें, उनके साथ एक रिस्पेक्टफुल बिहेवियर के साथ बिहेव करें तो ये आपके लिए बहुत अच्छा जाएगा। लेकिन ये आपको तैयार कर रहा है वर्ष 2025 के लिए। तो आपको जो एक अपने लाइफ में टू डू लिस्ट बनानी है वो ऐसे कि एक विजन बोर्ड आपका तैयार हो। जब तक आपके पास एक विजन नहीं होगा, एक विजन बोर्ड नहीं होगा, तब तक आप 2024 का पूरा पूरा सार नहीं निकाल पाएंगे। तो इस चीज़ का ध्यान रखना आपके लिए बेहद आवश्यक है।
जी, तो बात कर लेते हैं Tarot Card से कि धनु राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा 2024 का साल। और आपके लिए जो कार्ड्स आए हैं, जजमेंट कार्ड आया है, फोर ऑफ पेंटिकल्स आए हैं, अगेन लवर्स कार्ड आया है और जस्टिस कार्ड आया है। मेजर तीन कार्ड्स आ रहे हैं यहाँ पे। ये साल आपके लिए बेहद ही खास रहेगा। यहाँ पर आपको जो पुरानी गलतियां कुछ हो गई थी आपसे, उनको सुधारने का मौका मिलेगा। साथ साथ पारिवारिक जीवन में आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा, चीज़ें आप काफ़ी हद तक बैलेंस कर पाएंगे। और वहीं पर अगर हम बात करें आर्थिक स्थिति की, तो आर्थिक स्थिति को भी आप बैलेंस कर पाएंगे। कुछ चीज़ों को आप ध्यान में रख के चलिए क्या कि आपको अनावश्यक धन खर्चा नहीं करना है। आपकी सोशल लाइफ इस दौरान जो है बहुत ज़्यादा हेक्टिक हो सकती है, आप बिजी हो सकते हैं सोशल लाइफ में, जिसको आपको थोड़ा सा अवॉइड करके चलना है। ऐसा नहीं है अकेले में रहना है, बट हाँ बहुत ज़्यादा आपको सोशली नहीं इन्वॉल्व होना है। चीज़ें आपको थोड़ी इस समय पे देखभाल करके चलनी है। स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा नो डाउट। और वहीं पर आप लोगों का अगर किसी भी तरह से पुलिस, कोर्ट, कचहरी का मुकदमा चल रहा था तो उसमें आपको इस साल राहत मिलेगी।